2014 के पहले कुछ सालों में देश के बैंकिंग सिस्टम को जीस प्रकार से नुक्सान पहुँचाया गया था आज हर किसी को पता है कि कैसी स्थितियां पैदा हो गई थी क्या कुछ नहीं हुआ था बीते साथ सालों में एन पीएज को पारदर्शिता के साथ रेकगनाईज किया गया रिजॉलूशन और रीकवरी पर ध्यान दिया गया पब्लिक सेक्टर के बैंकों को री केपिटिलाईज किया गया फाइनचिल सिस्टिम और पब्लिक सेक्टर बैंकों में एक के बाद एक रिफॉर्म्स किये गए जो विल्फुल डिफॉल्टर्स पहले सिस्टिम से खिलवार करते थे अब उनके लिए मार्केट से फंड जुटाने का रास्ता बंद कर दिया गया है पब्लिक सेक्टर बैंकों से जुड़ी गवरनेंस में सुधार हो डिसिजन मेकिंग ट्रांसपर पोस्टिंग से जुड़ी आजादी हो छोटे बैंकों को मर्ज कर बड़े बैंकों का निर्मार हो या फिर नेशनल एसेड रीकंस्रक्शन कंपनी लिमिटेड की स्थाफना हो इन सभी कदमों में आज बैंकिंग सेक्टर में नया विश्वास नई उर्जा लोट रही है